ओम साही राम आपका हमारे चैनल श्रीमद ओम रेमेडीज में स्वागत है और आज हम आपको सी साही सचित्र का चतिस्वा आध्या सुनाएंगे हमाड पंच जी ने लिखा है और बाबा ने सुम लिखवाया है और यह हकीकत है कि जो भी कावा ने ध्याय पुरे सुम लेता है या पढ़ लेता है उसकी सारी मनकामनाय पूर्ण हो जाती है यह उसकी सफिस्वा आध्याय में में आपको दो इंसिट्रेंट बताएंगे एक प्त्रेंट तो गुवा करें संज्जन के और दूसरा जो है वह श्रिमती औरंगा बात करका है पैने हम घुवा के दो संज्जन के बारे आपपilo बटाताते हैं दूसरा व्यक्ति भी उन्हें सार से 35 रुपय दक्षिना देने लगा तो उन्होंने उसकी दक्षिना लेना अस्विकार कर दिया लोग को बड़ा अश्यर हुए और शामा ने पूछ लिया कि देवा ये क्या ये दुनों एक ही साथ आये हैं इनमें से एक दक्षिना तो आप स् इसलिए देने वाला अपना रिंग चुकता कर मुक्त हो जाता है क्या मेरे कोई घर है संपत्ति है या वाल बच्चे हैं जिनके लिए मुझे चिनता हो मुझे तो किसी वस्तू की आवश्यक्ता ही नहीं मैं तो सदा सुतंत्रू हूं और इन सत्रूता तता हत्या इन सब का प तिग्या की कि यदि मुझे नौक्री मिल गई तो मैं एक माह का वेतन तुम्हें अर्पन करूँगा इन्हें पंदर रुपे महावार की एक नौक्री मिल गई और फिर उत्रोंता है यह उनत्ती करते चले गए तीस साथ सौ दो सव और अरंत में साथ सौ रुपे तक मासिक वेतन हुए है प्रंतो सुमृती पाकर यह अपना बचन भूल गया उसे पूरा मैं कर सकते हैं अवकने शुब कर्मों के परभाव से इन्हां तक पहुंचने का सोभाग अपराप्त हुआ है अक्ता मैंने इन से क और पंदर रुपे ही दक्षिना मांगी है जो इनके पहले मां की पगार थे हैं दूसरी कता बाव अपने बारे में कताते हैं कि समुंद्र के किनारे गुंते-गुंते मैं एक भव महल के पास पहुंचा और दालान में विश्राम करने लगा उस महल के ब्राह्मन स्वामी ने में था तो उस वेक्ति ने पत्थर खिसका कर दिवार में सेन डाली और उसके द्वारा बीतर उखुषकर उसके मेरा कीसा कतर लिया निद्रा से उठकर मैंने देखा कि मैंने 30,000 रुपे चोरी कर लिये गये हैं मैं वड़ा बिपत्ति में पढ़ गया और दुखितों कर रोता हुआ बैड़ गया कि अबने नोटी नोट चुरा लिये थे इसने मैंने सूचा कि अकार उस ब्राह्मन के दिक तो और किसी का नही इस प्रकार 15 दिन वेतीत होने पर रास्ते से जाने वाल एक फकीर ने मुझे दुख से बिलगते देखकर मैं रोने का कारण हुशा तब मैंने सब हाल उससे कह सुनाए उसने मुझे कहा कि एदि तु मेरे आदेशा मुसार अच्छन करोगे तो तुम्हारा रुप्या और धन अब फॉब को ऊ कि मैं फकीर का पता तूम ने बताया देता हूं कि उसकी शरण में जाओ और उसकी किरपा से तुम्हे तुम्हारा धन पुना मिल जाए उस समय तक तुम्हारा धन कॉंड़ा ऑप लगा कीर का कहना मान लिया और मेरा चुराया हुआ दिन बिल साहता से मुझे एक उस्थान मिला इस प्रकार में दूसरे की नारे पर पहुंचा और वहां से मेरे इलगाड़ी में बैठ कर मस्षीद माया पहुंचा करता समाप तो ही बाब अले इस सबस्थियों को अपने साथ ले जाने और भूजन का प्रबंद करने को का तब शामा उन्हें अपने घर लिवाले गए और भूजन कराया भूजन करते में शामा ने उनसे कहा कि बाबा की कहानी बढ़ी है रहस्य पूर्ण है क्योंकि ना तो य अवाने उन लोगे तो पूछा आप लोगों समझ में आए कि इसका अर्थि क्या है दूनों अठितियों की द्रदियां बंद गई और उनकी आंकों से आसों की धारा बेहने लगे उन्हें रोते रोते कहा कि बावा तो सर्व व्याप्पी हैं अनन्त और प्रभ ब्रह्म सुर आएंगे भूजन के पश्चाद पान खाते उन्हें अपनी कथा सुनाना प्रारम किया उन्हें सही कहने लगा घाट में पहाड़ी अस्थान पर हमारा निवास अस्थान है मैं अपने जीवन निर्वाह के लिए नौकरी ढूंड़ने गोवा गया था तब मैंने भगवान द उसकी स्मिती दिलाई और मुसे पंदर उटे असूल कर लिए आप लोग से दच्षिना न समझे यह तो एक पुराने रिंग का भुकतान है देख दरकाल से बूले पृतिग्या अजपूरी हुई यथात्में बावा ने कभी किसी से पैसा नहीं मांगा और नहीं अपने भगतों को ही मांगने दिया वे अध्यात्मिक उनत्ती में कंचन को बादक समझते थे और भगतों को उसके पास सदैब बचाते रहते वक्त मालसा पर इसके उधारन शुरूप रहा तो बहुत जालवों सहर्दय विपारी हंसराज ने बापा की उपस्तिती में ही एक बड़ी रिकम महार्जा पती को दी प्रंदुबावा ने उनसे अस्विकार करने को कह दिया अब दूसरा थे थी अपनी कहारी सोने लगा उसने कहा कि मेरे पास एक ब्राह्मन रसुईया था जुगत 35 30 वर्सों से इमानदारी से मेरे पास काम करता था बुरी लटों में पढ़कर उसका मन प्लेड़ गया और उसने मेरे सब रुपे चूरी कर लिए मेरी अलमारी दिवार में लगी थी और जिस समय हम दों गहरे नीज में थे उसने पीछे से पत्र हटाकर मेरे 30,000 रुपे के नोट चुरा लिए मैं नहीं जानता कि बाबा को यह ठीक ठीक धन राशी कैसे गया थुगई मैं दिन नात रोता हुआ और दुखी रहता था एक दिन जब मैं इसी प्रकार निराश और उदास उखर ब्रामदे में बैठा था उसकी से मैं रास्ते से जाने वाला एक फुकीर ने मेरी सिर्थी जानकर मुझसे इसका कारण पूचा मैंने उसे सब हाल कह सुनाया तब उसने कहा कि कोपरगाउं तालिके के श्रीडी ग्राम में सिर्थाई बाबा नाम के कॉलिया रहते हैं उन्हें वचन दो तो अपना रूचिकर घुच पदार्थ त्याग दो और मन में कहो कि जब तक मैं तुम्हारा दर्शन अफर दुख कुछ पदास को कदापी ना को तो मैंने चावल खाना छोड़ दिया और वावा को बचन दिया कि बाबा जब तक मुझे तुम्हारे दर्शन नहीं होतार में चुड़ाई धनराशी नहीं मिल जाती तब तक मैं चावल घर नहीं करूंगा इस परकार जब पंदे दिन बीत ग हो गया जिस फकीर से मेरी भेट हुई थी जिसने मुझे सहाइता पहुंचाई थी वो फकीर मेरे देखने में कभी नहीं आया मेरे मन में सी साही बाबा के दर्शन की जो कांटा थी वो होने लगी जिनके लिए फकीर में मुझे से कहा था मैंने सुचा कि जो फकीर मेरे घर पाया है वो इसाही बाबा के अत्री तौर कोई नहीं हो सकता है जिनने मुझे किर्पा कर दर्शन दिया और मेरे इस परकार सहाइटा की उन्हें 35 रुपे का लालच कैसे हो सकता है इसके विप्रीद वे अहितु किर्पा करके अध्यात में बुनत्ती का पत्त ले जाते हैं जब चोरी की राश्री मुझे कुना प्राप्त हो गई तब मेरे हर्श का पारवाल मेरा मेरे बुद्धी प्रमित हो गई और मैं अपना वचिन भूल गया खुलावा में एक रात्र जा तो देखा कि स्टीमर पचाकच भर चुका है उसमें बैठने के बिल्कुल भी जगह नहीं है कैप्टन मुझे चड़ने ना दिया प्रम तो एक अपरची चपरासी के कहने पर मुझे स्टीमर में बैठने की अनुवती मिल दी और मैं इस परकार बंबई पहुंचा पिर में बैठकर यहां पहुंच गया बाबा के सर्वव्यापी और सर्वव्यक्य होने का मैं मुझे कोई शंका नहीं है देखो तो हम कौन है और कहा हमारा घर है हमारा भाग है कितना अच्छा है कि बाबा हमारी चुड़ाईगी राशी वापर दिलाकर हम यहां खीश कर लाए है आप श्रीडिवासी हम लोग के पेक्चा सस्त गुना स्रिष्ट और भाग विशाली है जो बाबा के साथ हसते हैं खेलते हैं मुदुर भाशन करते हैं और कई वर्सों से उनके समीप रहते हो यह आप लोग के गत जन्मों के सुप समस्कारों का ही प्रभाव है जो कि बाबा को यह खीचला है कि स्री साही है हमारे लिए दर्थ हैं उन्होंने हमसे प्रतिग्या करें और जहाज में इस फान दिला है और हमें यहां लाकर अपनी सर्व व्यापत्ता और सभग्यता का अनभूब कराया है अभी हम आपको स्रीमति औरंगा बादकर के बारें बताते हैं 27 वर के दिर्द अविदी के प्रश्याद भी ने संधान ही थी उन्होंने संधान प्राप्ति निमें देवी और देवताओं की बहुत मंदते मांगी प्रंदु फिर भी हमकी मनुकामना से दिना मुई तब वह सफ़ता निराश होगा अंति प्रयातन करने की विचार से अपने स सौतेले पुत्र से विश्वनात को साथ लेकर श्रीडी आई और यहां बावा की सेवा करते हैं दो मारूट जब वह मची जाती है तो बावा के भक्तवनों से गिरेवे पाती है उनके एक्षा बावा से एक आंद में भेट कर संतान प्राप्ति के लिए प्रातना करने के थी प्रंति कोई अफसर उनके हाथ ही नहीं लग सका अंतिम उनके सामा से कहा कि जे बावा एक आंद में तो मेरे लिए प्रातना कर दे रहा है शामा ने कहा कि बावा को तो फुला दरबार है फिर बेदी तुमारी ऐसी इच्छा है तो मैं अवश्य प्रत्म करूगा प्रंति य उनके गाल पर चिकोटी काट ली तब शामा पुर्य उपर कहने क्या देवा यह क्या आपके लिए उच्छी थे कि आप इस प्रकार मेरे गाल पर चिकोटी काटे मुझे ऐसे श्रापती देश की विल्कुल आवे शक्ता नहीं है जिस प्रकार को आच्छन करे हम आप पर आश शामा बोले कि मुझे तो ऐसा देव चाहिए जो में सदा प्यार करें और नित नयान या मिश्टान खाने को दे मैं तुमसे किसी प्रकार की इक्षा नहीं रखता और ना मुझे स्वर्व यादी ही चाहिए मेरा तो विष्वास सदेव तुमारे चर्णों महीं जाग देत र राजमान हो गया तभी शामा ने उस सद्री को संकीत किया उसने उपर आकर बावा को परणाम करने नारियल और धूपत्ति बेट की बावे नारियल यह लिए आकर देखा तो सूखा था और बचता था बावा ने सामा से कहा कि यह तो हिल रहा है सुनो यह क्या कहता है तब ही बोले क्या नारियल सभी संदान के उद्वत्ति होती है लोग कैसे मूर्ख हैं जो इस प्रकार की बाते गड़ते हैं शामा ने कहा कि मैं आपके वचनों और आशिश की शक्ती से फून अव्यत हूं और आपके एक शब्द मातर से इस बाई को बच्चा का ताता लग जाएग अंदे में बावा ने काया कि देखो इसको पुत्र की प्राप्ति होगी तब शामा ने कुछा कब तर बावा ने उतर दिया कि बारह मास लें अब नारियल को फोर्ड कर उसके दो टुकड़े किये गए एक भाग तो उन दोने निखाया और दूसरा भाग उस इस तरी को दिय तब सामने इस बाई से का प्रिये बेहन तुम मेरे वचनों के साक्षी हो यदि बारह मास के भीते तुमको संतान ना हुई तो मैं इस देव के सरपरिनारियल फोड़कर इसे मस्जिद से निकाल दूगा और यदि मैं इसमें असफ़ल रहा तो मैं अपने को माधवनीक होंग एक वर्ष में ही उसे पुतर रत्म की प्राप्ति हुई और जब आलक पांच मास का हुआ उसे लेकर वो अपने पती सहित बाबा किसी चरणों में पस्ते थी पती पत्नी दोनों ने परणाम किया और किर्टों की पिता ने पांस रुपे रेट किये जो बाबा के गोड़े श चती स्वाध्याय था आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए धन्यवाद